हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे ठीक ठाक होंगे। सुबह का टाइम है, सबको गुड मॉर्निंग। अभी टाइम हो गया था, आज मैं थोड़ा सा जल्दी उठ गई थी तो मेरा जल्दी सब कुछ काम ख़त्म हो गया था। तो सुबह का टाइम है, दस बज गया था। तो मेरा चावल चावल एक तरफ़ से बैठा है, जैसे कि मेरा गैस ख़त्म हो गया था तो इंडक्शन में सब कुछ, ऐसे भी मैं सब इंडक्शन में कर लेती हूँ, बस रोटी को छोड़ के और सब कर लेती हूँ। और ये वाला जो दाल है वो आप किसी किसी को पता होगा, किसी किसी को नहीं पता है। जो चना का साग होता है ना, उसका जो जो क्या होता है, जो फल है, उसमें जो दाल होता है, गाँव में जो देसी वाला chana dal वो है। तो मतलब वो खट मतलब ऐसे बनाने से अच्छा लगता है, उसको भून के भी बना सकते हो, उसको ऐसे कच्चा भी बना सकते हो। तो मैं ऐसे उसको कच्चा बना रही हूँ, गाँव से लाए हैं तो थोड़ा सा कंकड़ भकड़ जो भी है, मैं उसको पानी से एकदम अच्छे से साफ़ करके फिर टमाटर, दो टमाटर और हल्दी पाउडर और नमक दे के उसको बॉईल कर लिया हूँ, सीटी लगा लिया हूँ। और मैं ले लिया हूँ, मेरा जो हो गया है था, चना हो गया था, तो मैं थोड़ी देर के लिए उसको सीटी ऐसे ही छोड़ दिया था और मेरा सह अच्छे से पक गया है, क्योंकि उसको ना थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है पकने में और ज़्यादा सीटी लगता है। तो मैं वहाँ पे ना साइड में देख सकते हो आप, मैं लहसुन और मिर्ची को कूट के रखी हूँ और दाल को थोड़ा सा जो जैसे था मैं उसको ना ऐसे मतलब क्या बोलते हैं उसको ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, देख सकते हो आप। फिर मैं उसके साथ कढ़ाई में मैं आपके साथ, आप कैसे बनाते हो मेरे को comment करके ज़रूर बताइएगा। और मैं तो ऐसे बनाती हूँ हमारे घर में, मेरी माँ तो ऐसे बनाती है, मेरी village style में मैं आज बना रही हूँ घर में। उनको भी ये वाला दाल ना पसंद है। और chana dal हुआ, आ, मतलब उसको ना जो गाँव का जैसे चीज़ जो भी है उनको पसंद है, तो chana dal उनको भी पसंद है। तो मेरे को, मैं तो दाल ऐसे ज़्यादा नहीं खाती हूँ, फिर भी मैं उनके लिए बना लेती हूँ। नैना खाती है और फिर नैना के पापा भी खा लेते हैं, उनको तो अब पसंद है। तो मैं यहाँ पे ना थोड़ा सा तेल दे दिया था और थोड़ा सा राई, मतलब राई दे के फिर जो लहसुन और मिर्ची को कोटा था, मतलब फिर उसको दे दिया, फिर गोल्डन ब्राउन होने तक, लाल होने तक फिर मैं उसको भुनी। फिर भुनने के बाद दो टमाटर जो था ना, आप जितना भी टमाटर डाल सकते हो, थोड़ा सा डाल दाल था तो मैं इसलिए दो टमाटर दिया है, क्योंकि इसमें ना थोड़ा सा खट्टा खट्टा अच्छा लगता है। तो फिर मैं उसके बाद दाल को छौंका लगा दिया। आपको कैसे लगा मेरा recipe comment करके बताइएगा। Village style recipe है, मतलब मेरी मम्मी ये ऐसे बनाती है। मेरी दादी तो होता है ना, किसी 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 का हाथ का टेस्ट होता है। मेरी दादी तो ये वाला दाल ना मैं ऐसे मैं खुद बनाती हूँ तो खाती नहीं हूँ, लेकिन मेरी दादी जब थी, अभी तो नहीं है, गुजर गई है, मेरी जब दादी थी, मेरी दादी बनाती थी एकदम टेस्ट वाला, एकदम उसका अलग से एक टेस्ट है। और उस उस टाइम बना, मेरी दादी बनाती थी मिट्टी का जो बर्तन होता ना उसी में, और उसके साथ चूल्हा में बैठाती थी उसको, ऐसे मतलब बनाती थी, मैं देखी हूँ।
कितना कितना बार भी खाई हूँ तो मेरी दादी के याद आ गई। तो चलो, जो आ, सब लोग आए हैं, सब लोग जाएँगे। तो मैं वहाँ पे फिर दाल को निकाल के सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल दिया हूँ, फिर उसके बाद एक मिर्ची, फिर थोड़ा सा जीरा, फिर उसके बाद थोड़ा सा प्याज, छोटा सा छोटा सा प्याज दे दिया हूँ। फिर उसके बाद मैं क्या करूँगी, आलू और फूलगोभी का कट करके रखी हूँ, उसको थोड़ा सा प्याज को लाल होने तक भूनूँगी। फिर उसके बाद मैं आ, क्या दे दूँगी, फूलगोभी दे दूँगी। और जैसे कि मैं वॉइस ओवर देने के टाइम से हर टाइम नैना आके बैठ जाती है, वो पायल खन खन करा <laughs> कर रही है, जानबूझ के कर रही है कि मामा को डिस्टर्ब हो, ऐसे करती है। मेरे को, मैं जानती हूँ उसके बात। तो फिर उसको धो के फिर मैं अभी दे दूँगी फूलगोभी और आलू। आज ग्रीन मटर नहीं डाली हूँ क्योंकि ग्रीन मटर है, कभी कभी डालती हूँ, लेकिन हर रोज़ सेम तरीके से बनाने में थोड़ा सा ये होता है। ऐसे तो छोका लगाने का मतलब उसका जो तड़का देने का प्रोसेस तो एक ही है, लेकिन उसके साथ मटर देने से थोड़ा सा अलग टेस्ट लगता है। फूलगोभी भुनने में मतलब भुजिया बनाने में एक टेस्ट लगता है, उसके साथ आलू फूलगोभी आलू बनाने में एक टेस्ट लगता है। तो ऐसे हर टाइम मतलब थोड़ी ना एक ही तरीके से खाओगे। तो मैं आज बस फूलगोभी और आलू डाल के, एक फूलगोभी था उसको मैं काट कर कट करके आलू डाल के बना रही हूँ। हो जाएगा अभी हमारा सुबह का, मतलब मैं अभी तक खाना नहीं खाई थी क्योंकि बस थोड़ी सी चाय पी थी, तो फिर मैं अभी खाना बन चुका है, मैं खा लूँगी खाना। तो दोपहर के मैं उनके लिए रख दूँगी क्योंकि टाइम भी हो गया था, तब तक ग्यारह बज गया था। तो अभी खाना बनाते बनाते टाइम हो जाएगा तो बारह बज जाएगा, तो मैं एक साथ खाना खा लूँगी। मैं ऐसे करती हूँ क्योंकि कभी कभी मन करता है तो दोपहर का खाना खाती हूँ, नहीं तो मैं सुबह जो खाना बनाने के बाद मैं खा लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक दे दिया हूँ, हल्दी पाउडर, फिर लाल मिर्च पाउडर देख सकते हो आप। ये जो पाउडर का जो पैकेज है ना, वो थोड़ा सा जब मतलब मैं ख़रीद के लाई, लेकिन उसका ना कलर कुछ जैसे मिट्टी का ये होता है ना, पाउडर होता है ना, ऐसे दिख रहा है, लेकिन तीखा है। तो फिर भी लेके आए हो तो <laughs> खा लेंगे और क्या करेंगे। तो उसको अच्छे से भून के फिर मैं रख दूँगी। फिर क्या कुछ साइड में कुछ काम है उसको करने चली जाऊँगी। तो फिर मैं उसके बाद थोड़ी देर में आपको दिखाती हूँ मेरा भुजिया। पता होगा आपको तो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐसे तो बनाते हैं। मैं ढक दूँगी ऐसे धीमी आंच करके। मेरे भुजिया आधा से ज़्यादा पक चुका है, बन चुका है, मतलब थोड़ा सा और करारे बनाना है, क्योंकि मेरे को ना ऐसे फीका फीका अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा ना मतलब करारे करारे बन जाता ना तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, देख सकते हो। और नैना को लग गई भूख, वो थो खाई थी, मतलब उठती है दस बजे, फिर उसका ब्रश करो, फिर उसका कंघी करो, तेल लगाओ, सब काम करते करते फिर टाइम हो जाता है। और यहाँ पे मैं उसके लिए खाना निकाल रही हूँ, वो दाल चावल, फिर क्या है ना, मिर्ची आ गई थी तो फिर खाएगी नहीं, इसलिए मैं थोड़ा सा दाल चावल और उसी से आलू जो निकाल के ले लूँगी। आलू फुलको भी खाती है, लेकिन अलग से कुछ सब्ज़ी नहीं खाती है। तो मैं जो थोड़ा सा मतलब ले लूँगी उसके लिए, फिर उसको खाना खिला दूँगी, ऐसे ही धीमी आँच पे उसको बैठा रह, बैठे रहने दूँगी, क्योंकि जब थोड़ा सा और अच्छे तरीके से पक जाएगा, फिर मैं बनाऊँगी बैंगन का भुजिया। मतलब वो भी सिंपल तरीके से, क्योंकि बैंगन लेके मैं थोड़ी सी गाँव से लेके आई थी, फिर वो मैं, उनको पता नहीं था कि मैं गाँव से लेके आई हूँ तो फिर वो ख़रीद लिए थे मार्केट से एक किलो बैंगन तो वो है, क्योंकि ज़्यादा बैंगन यूज़ नहीं होता है मतलब कभी कभी होता है तो वो थोड़ा सा ज़्यादा है तो इसीलिए ना मैं थोड़ा सा क्या किया बैंगन का भुजिया बैंगन का सोची कि बैंगन का भुजिया बना दूँगी, गोल गोल जो बोलते हैं ना, हल्दी नमक दे के तो चलिए मैं नैना को पहले खाना खिला ले, खिला देती हूँ। वो तो ऐसे खा लेती है, लेकिन अभी क्या है ना, दाल चावल एकदम से गर्म है और बोल रही है मेरे दोनों दोनों जगह में चाहिए भुजिया <laughs> मतलब दो तरफ़ से, एक तरफ़ से रखी तो बोल रही दो तरफ़ से चाहिए तो मैं थोड़ा सा उधर कर दिया हूँ, क्योंकि बच्चा है, जो बच्चा बोलता है तो आप पता है, वो जिद करने लगती है तो थोड़ा सा गर्म है तो मैं उसको फूक फूक के खिलाती हूँ। चलिए मैं उसको खिला देती हूँ, फिर मेरा तब तक के लिए भी जो फूलगोभी का भुजिया हो चुका होगा, फिर मैं उसके बाद बैंगन का भुजिया बनाऊँगी। तो मैं फिर उसके बाद ना कुछ सूट नहीं किया, याद नहीं आया था तो अभी देख सकते हो मैं बस कुछ नहीं दिया है ऐसे गोल गोल काट के फिर हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर दे के थोड़ा सा तेल दे के ऐसे एकदम धीमी आंच में उसको पका रही हूँ। और देख सकते हो कलर भी एकदम अच्छे से आया मतलब अच्छे से पक गया है। तो चलिए फिर मैं आपको ना मेरा, मैं थोड़ा सा खाना बना खिला मतलब जो मेरा काम है वो ख़त्म कर लेती हूँ, फिर मैं आपके साथ बात करती हूँ, ठीक है? देख लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? गुड आप गुड आफ्टरनून, कैसे हो सब? अभी टाइम हो चुका है, बारह बज चुका है तो मेरा सब खाना बन चुका है। जैसे आप देखा है, दाल चावल और बैंगन का भुजिया और फूल को भी आलू का भुजिया बनाई हूँ तो सब सभी खाना बन चुका है और नैना भी खा चुकी है, क्योंकि उसको ज़ोर से लगी भूख, क्योंकि लेट में उठती है तो कुछ देती हूँ तो खाई नहीं, आज कुछ खाई नहीं तो मैं सोची कि तुम खा लो। फिर मेरा खाना बन चुका था तो मैं सोची कि आपके साथ थोड़ा सा बात कर लेती हूँ, क्योंकि मेरा आज तैयार नहीं हुई हूँ, बस नहा के आके खाना बनाने खाना बनाने के लिए चली गई किचन में। तो इसको देखो बाल कैसे करके रखी है, वो उसको चोटी चोटी बना दिया था, देखो देखो उसका चोटी कैसे गंदा करके रखी है। तो चलिए आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको अच्छा लगा अच्छा लगा तो like कर लेना, share कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लेना। और मैं जो आपके पास वीडियो पोस्ट करूँगी, आपके पास नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी।
ठीक है टेक केयर फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।
हाँ देखो उसका बाल कैसे करके रखी है भूतनी के। <laughs> तो चलिए बाय बाय फिर मिलते हैं अपने वीडियो के साथ।
ठीक है।
मैं उसका बाल ठीक करती हूँ, क्योंकि मैं खाना बनाने चली जाती हूँ ना, ये फिर क्या करती है, मैं उसको थोड़ा सा मेरा ध्यान हट जाता है इससे। तो एकदम बेडरूम में ना उथल पुथल मचा के रख लेती है। मतलब एकदम गंदा करके, कमरा तो गंदा करता करता खुद को भी गंदा करके रख लेती है। तो मैं उसको थोड़ा सा नहा मतलब नहा, बिना नहाए खा लिया था, फिर उसको नहाऊँगी, उसका बाल ठीक कराऊँगी, नहाऊँगी, फिर हम जब खाएँगे उसको हमारे साथ खाएगी। तो बाय बाय।